Hello friends, welcome to S A P Defence. आज हम बात करते हैं Chinese P L A के disengagement के बारे में, क्योंकि जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसके मुताबिक Chinese P L A अब pangong tso से और L A C के कई स्थानों से वो पीछे हटेंगे एज पर एग्रीमेंट। और इस बात का हम सबको इंतज़ार था और indian army भी इस बात को चेक कर रही थी कि क्या वाकई में पी एल ए पीछे हट भी रही है या नहीं, क्योंकि Chinese P L A पर भरोसा करना बहुत मुश्किल काम है। पर अब कुछ वीडियोस और पिक्चर्स इस बात की गवाही है कि हाँ, Chinese P L A अब अपना बोरिया बिस्तर संभाल कर भाग रही है वहाँ से। पिछले दस महीनों में जिनको एक्सपीरियंस हुआ और ख़ासकर गलवान घाटी का जो खूनी संघर्ष हुआ था और उसके बाद उनतीस अगस्त और तीस अगस्त की रात का, जब हमारे एस एफ एफ के कमांडोज ने दो इंपॉर्टेंट माउंटेन टॉप्स पर कब्जा कर लिया था, उसमें था रेकिनला और रिजांगला, और उसके वेरी नेक्स्ट डे आर्मी ने वहां पर टी नाइन्टी भीष्म टैंक्स उतार दिए थे। तब Chinese P L A की हालत ख़राब हो गई और उन्हें यह बात समझ में आ गई कि अब यहाँ से पीछे हटने के अलावा कोई रास्ता नहीं है फिंगर फोर से। और उसके बाद से वो सिर्फ इसी बात का इंतज़ार कर रहे थे कि कोई मौका मिले और वो पीछे हटें। ये गूगल अर्थ की तस्वीरें हैं, हम देख सकते हैं, और इसमें जो पहले टेंट्स वगैरह थे, उनकी गाड़ियां थी, अब सब वहाँ से वो खाली हो चुके हैं। और अब तो एक रशियन न्यूज़ एजेंसी ने भी इस बात का दावा किया है कि गलवान घाटी में जो खूनी संघर्ष हुआ था उस दिन, उसमें Chinese P L A के कम से कम पैंतालीस जवान मारे गए थे, उससे ज़्यादा। तो हमने तो काफ़ी पहले इस बात को एक्सेप्ट कर लिया कि हमारे बीस जवान शहीद हुए हैं, पर चाइना ने आज तक ऑफिशियली इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया है कि उनके जवान मारे गए थे तो कितने। हालांकि उस इंसिडेंट के बाद अमेरिका ने भी इस बात का खुलासा किया था कि कम से कम चालीस से पचास पी एल ए के सैनिक मारे गए हैं, और जो हमारी रिपोर्ट्स थी, इंडियन रिपोर्ट्स, उसके मुताबिक भी कम से कम पचास से सौ सैनिक उनके मारे गए थे। पर वो इस बात को मानने को तैयार नहीं है क्योंकि वो कम्युनिस्ट हैं और कभी नहीं मानेंगे। और हमारे नॉर्दर्न आर्मी कमांडर के जो लेफ्टिनेंट जनरल वाई के जोशी हैं, उन्होंने भी इंटरव्यू में इस बात को कहा कि जो टर्न अराउंड हुआ था वो उनतीस और तीस अगस्त की रात को हुआ था, जब हमारे एस एफ एफ के कमांडोज ने धावा बोला था और रेकिनला और रिजांगला पर कब्जा कर लिया था। और उसके बाद Chinese PLA के पास कोई रास्ता नहीं था सिवाय पीछे हटने के, और वो मौका ढूंढ रहे थे कि उनकी इंटरनेशनली बेइज्जती ना हो और वो धीरे से फिंगर आर्ट तक चले जाएंगे। तब उन्हें जाना पड़ रहा है और वो जा रहे हैं। तो आगे देखते हैं कि अब क्या होता है। अब बात करते हैं दूसरे अपडेट की, और वो है हमारे के नाइन वज्र को लेकर। हमारा सौवां के नाइन वज्र अब डिलीवर हो चुका है indian army को। और के नाइन जो है वो बेसिकली एक कोलैबोरेशन है बिटवीन हानवा, जो कि एक साउथ कोरियन कंपनी है, और एल एंड टी के बीच में हुआ था। और एज पर this agreement जो साउथ कोरियन जो कंपनी है उनका जो होविट्जर है के नाइन थंडर, उसके बेस पर इंडिया में एल एंड टी बनाती है। ऐसे ऐसे सौ hundred and fifty five M M के होविट्जर्स बनाने थे सेल्फ प्रोपेल्ड। तो ये एग्रीमेंट दो हुआ था दो हज़ार सत्रह को, और उसके मुताबिक चार सालों के अंदर उन्होंने सौ ऐसे के नाइन वज्र बनाकर देने थे और एल एंड टी ने ये काम बखूबी किया और समय से पहले ही उन्होंने ये पूरे के पूरे सौ K nine Vajra one fifty five M M के सेल्फ प्रोपेल्ड होविट्जर्स डिलीवर कर दिए हैं आर्मी को। तो ये एक बहुत बड़ा एक अचीवमेंट है हम सब के लिए और ख़ासकर एल एंड टी के लिए कि उन्होंने समय पर इसे डिलीवर कर दिया है। और इससे भी बड़ी बात यह है कि इसमें से तीन के नाइन वज्र लेह में उतार दिए गए हैं और लेह में अब इनके ट्रायल शुरू होंगे, क्योंकि वैसे भी indian army लाइट टैंक्स की डिमांड कर रही थी। तो फिलहाल के नाइन के ट्रायल से उनको काफ़ी कुछ समझ में आएगा और आने वाले समय में लाइट टैंक्स के बारे में सोचा जाएगा। तो फिलहाल इसी बात पे इस वीडियो को ख़त्म करते हैं दोस्तों। जय हिंद।